अब अरिथमेटिक ऑपरेशन का हम एक प्रोग्राम करते हैं। तो यहाँ पे जैसे बाकी सब तो पहले से पता है, यहाँ पे इंटीजर मैंने वेरिएबल लिया, ए लिया, बी लिया और सी लिया। सी हम एक रिजल्ट स्टोर कराने के लिए ले लिया वेरिएबल। अब यहाँ पे क्या है कि सी, सी में मैंने क्या किया, ए प्लस बी, यानी कि ए और बी का जो वैल्यू है ये दोनों को स्टोर कर दिया मैंने सी में। फिर मैं यहाँ पे प्रिंट कर रहा हूँ addition is equal to percent D, अब सब पता होना चाहिए क्यों परसेंट डी लिखा मैंने, और सी, सी में जो वैल्यू है वो प्रिंट कर देगा एडिशन। फिर मैंने सी में ए माइनस बी कर दिया। तो यहाँ पे एक बात ये होती है कि हम अगर कोई भी जो वैल्यू होता है ना, अगर हम असाइन करते हैं तो उसका जो लेटेस्ट वैल्यू हो जाता है उसमें असाइन हो जाता है। तो वो वाला पहले अब जो डिस्कार्ड हो जाएगा, लेटेस्ट वैल्यू इसमें आ जाएगा, तो सब्ट्रैक्शन सी हो गया। मल्टीप्लिकेशन फिर हमारा ये सी में आ गया। फिर हमने डिवीज़न, डिवीज़न स्टोर कर दिया। फिर सी में यहाँ पे मॉडुलस, मॉडुलस ऑपरेटर का हो गया और मॉडुलस में यहाँ पे हो गया हमारा सी में। अब यहाँ पे क्या है कि ए में कितना है बारह, बी में फाइव है, तो ये दोनों का एडिशन कितना हो जाएगा सेवनटीन। तो इसका जो आउटपुट आएगा सेवनटीन आएगा। इसका जो है ट्वेल्व माइनस फाइव सेवन आ जाएगा। यहाँ पे कितना है ट्वेल्व इंटू फाइव ये हो जाएगा सिक्सटी, सिक्सटी आ जाएगा। उसी तरह ए डिवाइड बाई बी कितना है ट्वेल्व बाई फाइव, हाँ तो यहाँ पे ट्वेल्व बाई फाइव यानी कि कितना हो जाएगा रिजल्ट टू आएगा, डेसिमल वाला पार्ट डिस्कार्ड हो जाएगा। और यहाँ पे फिर मॉडुलस, मॉडुलस क्या देगा, रिमाइंडर कितना आ रहा है टू, तो ये हमारा टू आउटपुट आ जाएगा।